आज में लेके आई हूं बिना मेदे की बनकर तयार होने आली जटपट ना ही घंटो मेदे को सडाना और ना ही बिना मेदे यूज करें हमने यह जलेबी को बनाया है और घर पर रखी चीजों से यह जलेबी बनकर तयार हो जाती है और जटपट बनकर तयार होने वाले यह जले के इतना मिठा सोड़ा भाद से इतना अघाला था पाणी तो ते इतना प्लेशन के वाद यूज़ी आने के पासी त से जली तो द्हीं नहीं सब्सक्क्राइए उक्षन को आपको क्या करना है नहीं ज्यादा पतला रखना है नहीं ज्यादा काड़ा अमुआ है और और इसमें हल्का सा पानी ओर डाल जाए थोड़ा सा गाड़ा लग रहता अब हमारा मिश्रन बनके त्यार हो गया है यह देखिए इस तरह का बेटर आपको त्यार कर लेना है फिर हमने यह जली बनाने के लिए एक हमारे पास था अगर आपके पड़ा बनाने का नहीं है तो आ अगर जो मेदी को बिल्कुल अवाइड करते खाना तो इस या मारी रस भरी जलीई बनके त्यार हो जाहएगी ओर कोई नहीं के सकता है यह हमने आटे से जलीब बनाई है और इसे दोनों साइट से हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे अगर आपको ज्यादा ही कड़क खाना पसंद है तो आप इसको कलर को मतलब थोड़ा सा और ज्यादा फ्राई कर सकते हो अगर कम कड़क खाना पसंद कर से हो आप अपने नुसर कम जली में डाल दे और झटины जलिवी बना ली जो पूरर इसको यह हमने जली कर ली है जो हमने पहले से जली कर लिए बेढ गरोगी आपके पास गहर में बच Whilst तो आप यह घर पर ही आटे से बनी जली बना सकते हो और जली बनाने के लिए आप क्या करना दो कप शक्कल लेने ना और उसके बाद आधा कप पाने डाल कर चिप-चिपी चाशनी बना लेना है आपको ज्यादा गाड़े भी नहीं रखनी चाशनी को और उसे चले भी को हमने यह देखिए चाशनी में अच्छी से डुपकी लगवा दी है मतलब चाशनी को मतलब चाशनी में जली भी को हमने अच्छे से डाल दिया है और एक करके हमने इन सभी चाशनी को निकाल लेंगे अगर आपको यह पसना आती है तो मेरे को फॉलो करना तो बिल्कू ना भूले और मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें जल्दी से और मेरे पेज को भी अवी तक फॉलो नहीं करा तो जल्दी से खल लें और इसको हमने उलट उलट कर लें चाशनी में अच्छे से घुल जाएगी मतलब यह जलेबी चाशनी पी लेगी ऐसे इसको कराशनी बने में और किस्पी करारी जल्दी बनके त्यार हो गई है कि शेप पर मत जाना इसके और यह खाने में यकिन वानी है अच्छी लगी बेटर को आपको ज्यादा पतला नहीं करना है नहीं तो आपकी जले अच्शी नहीं बनेगी आपको थोड़ा सा गाड़ा ही